नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं sanskriti IAS यूट्यूब चैनल। साथियों, आज जिस मुद्दे पर हम बात करने वाले हैं वह महिलाओं से संबंधित जो हिंसा, हत्या या क्रूरता की घटनाएं हो रही है उसको लेकर के। दरअसल इसको लेकर के क्या हुआ है, National Crime Records Bureau यानी कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो, शॉर्ट में आप इसे NCRB रिपोर्ट भी कहते हैं। NCRB ने अभी हाल ही में संडे को एनुअल रिपोर्ट जारी कर दिया है। दरअसल NCRB जो है केंद्रीय होम मिनिस्ट्री के अधीन कर करता है। इसने जो अभी अपना रिपोर्ट जारी किया है, इस रिपोर्ट में चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं। इस रिपोर्ट में राज्यवार चीजें भी बताई गई है कि अपराध की क्या स्थिति है, शहरवार भी बताया गया है। हम जो आज इस डिबेट में चर्चा करने वाले हैं वह महिलाओं की स्थिति को लेकर के हमारा मुख्य चर्चा का विषय रहेगा। 19 मेट्रोपॉलिटन सिटी को स्टडी किया गया है। उस 19 महानगरों में यह बताया गया है कि दिल्ली सबसे ज़्यादा असुरक्षित शहर है महिलाओं के रहने के लिए। दिल्ली में यह भी देखा गया है कि यौन उत्पीड़न महिलाओं का सबसे अधिक होता है। दिल्ली के अलावा मुंबई भी NCRB रिपोर्ट के रडार पर यहां पर देखा गया है। यदि महिलाओं और बच्चों के अपराध की स्थिति को देखें तो इसमें बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी पिछले वर्ष के मुकाबले देखा गया है। महिलाओं के खिलाफ अपराध में जहां NCRB की रिपोर्ट कहती है कि 4% अपराध की बढ़ोतरी हुई है, वहीं बच्चों के खिलाफ यदि अपराध देखें तो 8.7% तक की वृद्धि हुई है। इसमें अगर आप देखेंगे बुजुर्गों को लेकर के भी बातें की गई है और उनके लिए 11% अपराध में वृद्धि देखा गया है। साइबर अपराध में सबसे ज्यादा NCRB का कहना है कि 24.4% अपराध बढ़े हैं। इन सब चीजों पर हम विस्तार से बात करने वाले हैं। हम यह देखने वाले हैं कि क्यों कहा गया कि दिल्ली जो है महिलाओं के रहने के लिए सबसे असुरक्षित शहर है, इसके पीछे की क्या वजह हो सकती है, सुधार के लिए सरकार क्या कार्य कर रही है, साथ ही इससे संबंधित कानून पर भी विस्तार से हम चर्चा करने वाले हैं। अब चूंकि NCRB की रिपोर्ट आई है तो जाहिर सी बात है यूपीएससी का ये फेवरेट जोन होता है। जब भी कोई रिपोर्ट प्रकाशित होती है यूपीएससी की नजर उस पर बनी रहती है और यह प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही एग्जाम के नजरिए से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। इसलिए इस रिपोर्ट की जब हम बात करेंगे और इस रिपोर्ट में जैसा मैंने कहा कि महिलाओं से संबंधित मुद्दों पर हमारा चर्चा रहने वाला है। आप इसको सिर्फ देखिए मत, आपको करना क्या है कि एक पेन उठाइए और कागज उठाइए और आपको आंकड़े जो हैं वह नोट भी करते चलना है, क्योंकि जब आप मेंस की आंसर राइटिंग करेंगे उसमें जब आप NCRB के रिपोर्ट की चर्चा करेंगे तो आपका आंसर जो है वो काफी रिच हो जाएगा और आपको मार्क्स अधिक मिल सकते हैं। देखिए न्यूज़पेपर में क्या लिखा है, highest cases of sexual violence make Delhi most unsafe for women. तो यहां पर बातें की गई है सेक्सुअल वायलेंस को लेकर के। कहा गया है कि दिल्ली में जो है सबसे अधिक यौन उत्पीड़न की घटनाएं हो रही है महिलाओं के खिलाफ और इसीलिए दिल्ली महिलाओं के रहने के लिए सबसे अनसेफ जगह हो गया है। यदि हम मेट्रोपॉलिटन सिटी को लेकर के बात करें, 19 शहरों को, 19 महानगरों पर यह अध्ययन करके बताया गया है। चलिए, प्रमुख बिंदु जैसा कि मैंने बताया था कि NCRB के द्वारा हुआ है, महानगरों के संदर्भ में 19 महानगर हैं और यह तीसरे वर्ष लगातार देखा गया है कि दिल्ली में सबसे अधिक अपराध दर्ज किया गया है। अब दिल्ली में जो महिलाओं के खिलाफ अपराध दर्ज किया गया है, NCRB ने कुछ आंकड़े बताए हैं, जरा उन आंकड़ों का अध्ययन करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, डेटा को देखेंगे और फिर हम क्या करेंगे, डेटा का एनालिसिस भी करेंगे, समझेंगे कि इसके कहने का क्या तात्पर्य है। वर्ष 2022 में महिलाओं के खिलाफ अपराध की 14,158 घटनाएं दर्ज की गई। इसमें 1204 मामले जो हैं वह बलात्कार से संबंधित हैं। आपको यदि ध्यान हो तो निर्भया जो कांड हुआ था वह दिल्ली में ही हुआ था। पूरे देश का दिल जो है उसने दहला दिया था, बहुत ज़्यादा उस पर पूरे देश आंदोलित हुआ था, लोग आक्रोशित हुए थे, सजा का भी प्रावधान किया गया था। लेकिन इसके बावजूद भी देश की दिल कहे जाने वाली जो जगह दिल्ली है, देश की राजधानी है, वहां पे हालात बहुत बदलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। क्योंकि अगर आप देखेंगे कि एक तो घटनाएं 14,000 से ऊपर की है और उसमें भी जो कहते हैं बलात्कार की घटनाएं वह 1200 तक दर्ज किया गया है। यह अपने आप में बहुत संगीन मामला हो जाता है। यहाँ पर एक आंकड़ा और भी चौंकाने वाला दिया है, यह आंकड़ा है कि प्रतिदिन जो है बलात्कार के कम से कम 3 मामले दर्ज हो रहे हैं। अब यह अपने आप में आप समझ सकते हैं, ये केवल दिल्ली को लेकर के बातें कह रहा हूँ, एक शहर की बातें कह रहा हूँ, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि प्रतिदिन जब 3 मामले जो हैं कम से कम बलात्कार के यहाँ पर दर्ज किए जा रहे हैं, अपने आप में बेहद संगीन मसला हो जाता है। महिलाओं के खिलाफ जो है अपहरण के मामले भी लगातार दर्ज किए जा रहे हैं, किडनैपिंग के मामले आ रहे हैं, जिसमें तकरीबन 4000 बताया गया, यानी कि 3909 घटनाएं ऐसे हुए हैं। 129 मामले जो है दहेज को लेकर के हुआ है और दहेज में प्रताड़ित नहीं है, यहाँ पर ध्यान देना है, दहेज को लेकर के दहेज मुद्दा रहा होगा और उससे हत्या कर दी गई है महिलाओं की, जो भी वह 129 मामला आया है। 4847 मामले ऐसे आए हैं जिसमें पति या उसके जो क्लोज रिलेटिव है उनके द्वारा महिलाओं को प्रताड़ित किया गया है, क्रूरतापूर्ण व्यवहार उनके साथ किया गया है। प्रत्येक 1 लाख महिलाओं पर लगभग 186.9 अपराध दर्ज किया गया है। यह आंकड़ा अपने आप में बहुत ज़्यादा है। और दूसरी बात यदि आप देखेंगे तो अन्य राज्यों की तुलना में या अन्य महानगरों की तुलना में यह आंकड़ा दिल्ली का काफ़ी अधिक यहाँ पर बताया जा रहा है। इसके अलावा आप यह भी समझिए कि यहाँ पर जो यह बताया गया है एफआईआर को लेकर के, तो एफआईआर को लेकर के बात कहा गया है कि पर आवर जो है दिल्ली में 4 एफआईआर दर्ज हो रहा है, NCRB का यह आंकड़ा कहता है। देखिए, इसमें यहां पर आप समझ सकते हैं कि पर आवर की बात की गई, यानी कि एक घंटे में। तो यहां पे दोनों ही पहलुओं पर ध्यान देने की जरूरत है। यदि एफआईआर ज्यादा दर्ज हो रहा है तो एक मसला यह है कि लोग जागरूक हो रहे हैं, महिलाएं जागरूक हो रही हैं, सशक्त हो रही हैं और अपना मामला जो है पुलिस थाने में दर्ज करा रही है। दूसरे एंगल से यह भी देखने की जरूरत है कि पुलिस जो है अब थोड़ी सक्रिय होकर के कार्य कर रही है, महिलाओं से संबंधित मुद्दे पर संवेदनशील है और मामले दर्ज कर रही है। वहीं सिक्के के दूसरे पहलू पर देखेंगे तो निश्चित तौर पर अधिक मामले दर्ज हो रहे हैं और जब अधिक मामले दर्ज हो रहे हैं तो पुलिस प्रशासन क्या कर रही है, क्यों नहीं तत्परतापूर्ण कार्य करके इन चीजों को रोकने का प्रयत्न कर रही है। तो यह मामला आप समझ गए। अब यहां पर अपराध के प्रकार को जरा देख लेते हैं कि किस तरह के अपराध हो रहे हैं। डेटा दिया है NCRB ने और यहां पर तीन वर्षों की तुलना की गई है, यानी कि 2020, 2021 और 2022 का भी रिपोर्ट आया। तो तीनों वर्षों के रिपोर्ट को NCRB ने तुलना करते हुए बताया है। हम इस चीज को देखेंगे किस किस तरह के अपराध हुए हैं और कितने मामले दर्ज हुए हैं। यह दिल्ली का मामला है, ठीक है। तो यहां पर देखिए सबसे पहले क्राइम अगेंस्ट वुमेन, महिलाओं के विरुद्ध जो अपराध हुए हैं, यदि आप देखेंगे तीन अलग अलग कलर यहां पर दिखाया गया है। यह कलर जो दिखाया गया है यह 2020 के लिए है और यह 2021 के लिए है और यह 2022 के लिए है। तो तीनों चीजें आपको समझ में आ गया। देखिए महिलाओं के विरुद्ध जो अपराध दर्ज किया गया 2020 में वह 9782 था। वहीं अगर आप देखेंगे 2021 में तो 13,982 था और 2022 में अगर आप देखेंगे तो 14,158 था। तो आप चीजें यहां आपको क्या देखने को मिला, आपने देखा होगा कि यह ग्राफ जो है लगातार बढ़ रहा है, इसमें कमी नहीं देखी जा रही है। यानी कि दिल्ली की स्थिति को देखें और महिलाओं से संबंधित अपराध देखें तो लगातार तीन साल यह आंकड़ा बढ़ता हुआ नजर आया है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में यह अपराध बढ़ रहा है। तो यही यह चौंकाने वाला मामला है कि इतने सारे कानून होने के बावजूद देश की राजधानी का यह हाल है, जहां पर माना जाता है कि लोग अधिक शिक्षित हैं, लोग अधिक जागरूक हैं, महिलाएं भी अधिक जागरूक हैं अन्य राज्य और अन्य शहरों की तुलना में। कानून भी सख्त है, पुलिस प्रशासन भी सख्त है, बावजूद इतनी घटनाएं देखी जा रही है तो फिर इस पर लगाम कैसे लगाया जाएगा और फिर महिलाएं यदि सुरक्षित घर के बाहर निकले तो फिर किस तरह से निकले। इसलिए बहुत सारे प्रश्न जो हैं यहां पर इस आंकड़ों के बाद उभर करके सामने आया है। यहां पर बच्चों को लेकर के देखेंगे क्राइम अगेंस्ट चिल्ड्रन, तो इसमें भी तीनों वर्ष के आंकड़े को देखिए तो इसमें भी ग्राफ बढ़ता हुआ नजर आएगा इंक्रीजिंग ऑर्डर में, यानी कि बच्चों के विरुद्ध अपराध भी बढ़ते जा रहे हैं तीनों वर्ष की तुलना में देखेंगे। यहां पर किडनैपिंग के मामले अगर देखेंगे, अपहरण के मामले, तो आपको और भी चौंकाने वाला आंकड़ा निकलेगा कि अपहरण के मामले भी बढ़ते ही जा रहे हैं तीनों वर्षों की तुलना में। यहां पर देखेंगे वयस्कों के विरुद्ध यदि अपराध आप नजर दौड़ाएंगे तो 906, ग्यारह और 1313 ये 2022 में हुआ है। तो यहाँ भी आपको आंकड़े बढ़ते हुए नजर आएंगे, यानी कि ये तीन चार अगर देखें मामला तो यहाँ पर महिलाओं के विरुद्ध, बच्चों के विरुद्ध किडनैपिंग का मामला और वयस्कों के विरुद्ध जो अपराध है उसमें लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि 2022 में पिछले वर्षों की तुलना में महिलाओं के विरुद्ध अपराध में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी आई है। आप यहां से आंकड़ा देख सकते हैं। वहीं बच्चों की बात करें तो बच्चों में आप देखेंगे तकरीबन यहां पर आठ दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। बुजुर्गों के मामले में देखेंगे तो बुजुर्गों के मामले में भी तकरीबन ग्यारह प्रतिशत की बढ़ोतरी देखी गई है अपराध में। अब इसीलिए यह मामला जो है काफी चिंताजनक बना हुआ है। हत्या के मामले को देखेंगे तो हत्या के मामले में भी चीजें आपको बहुत सही नहीं दिखेगा। चार सौ इकसठ जहां दो हज़ार बीस में था, चार सौ चौवन दो हज़ार इक्कीस में, वहीं दो हज़ार बाईस में पाँच सौ एक मामले ऐसे दर्ज किए गए। यानी कि मामला जो है यहां दो हज़ार इक्कीस में यह मामला गिरता हुआ नजर आया था, लेकिन दो हज़ार बाईस में फिर से बहुत तेजी इसमें देखी गई। साइबर क्राइम को लेकर के हम सभी चिंतित होते हैं, क्योंकि आधुनिक समाज जो है वह कहीं न कहीं इंटरनेट की दुनिया से चलता हुआ नजर आ रहा है। हम सारा काम जो है इसी के माध्यम से कर रहे हैं, इसीलिए साइबर क्राइम पर चिंता होना हम सबों के लिए लाजमी है। अब यहाँ देश की राजधानी में यह देखा गया है कि साइबर क्राइम बहुत तेजी से बढ़ रहा है, जहां आप देखेंगे दो हज़ार बीस में केवल एक सौ छियासठ इस तरह की घटनाएं शामिल हुई थी, वहीं दो हज़ार इक्कीस में तीन सौ पैंतालीस, और ये मामला बहुत तेजी से बढ़ करके आप यहां पर देख लीजिए दो हज़ार बाईस में छह सौ पचासी तक जा चुका है। यदि परसेंटेज में यहां साइबर क्राइम को देखेंगे तो तकरीबन यह जो है चौबीस प्रतिशत के आसपास का मामला चला जाएगा, चौबीस दशमलव चार प्रतिशत के आसपास यह मामला चला जाता है। तो आप देख सकते हैं कि अधिकांशतः मामले जो हैं देश की राजधानी में उसमें बढ़ोतरी ही देखी जा रही है। तो इसीलिए NCRB का रिपोर्ट यह कहता है कि हमें अधिक चिंतित होने की जरूरत है, और वह भी देश की राजधानी को लेकर के, चूंकि क्राइम यहां पर किसी भी मामले में, चाहे वो बच्चों के मामले में देखें, महिलाओं के मामले में देखें, वयस्कों के मामले में देखें, साइबर क्राइम को लेकर के देखें, अपहरण के मामले में देखें या हत्या के मामले में देखें, इन सभी मामलों में अगर आप देखेंगे तो अपराध दो हज़ार बाईस में लगातार बढ़ा है, जबकि कानून व्यवस्था नए नए कानून ला करके पुख्ता किए जा रहे हैं, बावजूद क्राइम रुकने का नाम नहीं ले रहा है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि NCRB, आप विभिन्न जगह पर न्यूज़पेपर में, मैगजीन में NCRB शॉर्ट में लिखे देखे होंगे, तो आप इसे इसे राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि National Crime Records Bureau समझना है। इसकी स्थापना जो है जनवरी उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि केंद्र की जो गृह मंत्रालय है उसके अधीन यह कार्यरत है और प्रत्येक वर्ष इसका रिपोर्ट आता है, क्राइम को लेकर के एक रिपोर्ट दिया जाता है, जिसको लेकर के जैसे हेडिंग ये देता है क्राइम इन इंडिया, इसे आप नोट कर लीजिए, हो सकता है यूपीएससी ये पूछ ले कि रिपोर्ट का हेडिंग क्या होता है। तो क्राइम इन इंडिया करके एक रिपोर्ट आता है, उसमें ये पूरे देश को लेकर के बातें किया जाता है। क्या इसमें राज्य को लेकर के बातें किया जाता है कि किस राज्य में कितना अपराध है महिलाओं को लेकर के, बच्चों को लेकर के या ओवरऑल? तो बिल्कुल राज्य को लेकर के भी बात किया जाता है। क्या इसमें केंद्र शासित प्रदेशों को लेकर के बात किया जाता है, यूनियन टेरिटरी यूटी को लेकर के? तो बिल्कुल इसमें यूनियन टेरिटरी को लेकर के भी बातें की जाती है। तो आपको एक काम तो यह भी करना है कि NCRB के रिपोर्ट को एक बार आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए, क्योंकि मैं बार-बार कह रहा हूं कि यूपीएससी यहां से प्रश्न पूछेगी ही पूछेगी, बहुत अधिक संभावना बन जाता है। अब ये कार्य क्या करती है NCRB? देखिए, वार्षिक अपराध रिकॉर्ड प्रकाशित करती है, जिसकी चर्चा हमने पहले की है, और अपराध से जुड़े हुए मामले जो होते हैं, चाहे वो किसी राज्य के हो, केंद्र शासित प्रदेश के हो, राष्ट्रीय स्तर पर हो, उन आंकड़ों को यह क्या करती है, कलेक्शन उसका करती है, फिर उसकी व्याख्या करके भी देती है। राष्ट्रीय और विदेशी अपराधों के फिंगरप्रिंट संग्रह के एक राष्ट्रीय निकाय के रूप में भी यह कार्य करने का काम करती है। चलिए, महिलाओं के खिलाफ जो ये अपराध हो रहे हैं, जैसा कि हमने डिबेट में पहले ही कहा कि हमारा पूरा डिबेट जो आज का टिका हुआ है वह महिलाओं के खिलाफ जो अपराध बढ़ रहे हैं देश भर में उस पर, और खास करके दिल्ली या मुंबई जैसे जो मेट्रोपॉलिटन सिटी है उसको लेकर के हम चर्चा करने वाले हैं। तो इसमें कारण क्या है, आखिर महिलाओं के विरुद्ध अपराध क्यों बढ़ रहे हैं, लगातार कोशिश के बाद भी यह अपराध क्यों नहीं कम हो रहा है? तरह तरह के कानून लाएंगे, हम उस कानून पर चर्चा करेंगे। इसके बावजूद भी, इतनी सख्ती के बावजूद भी महिलाओं के खिलाफ अपराध नहीं कम हो रहे हैं, तो इसकी मूल प्रवृत्ति क्या हो सकती है? देखिए, समाज में क्या है, जिस समाज में हम रहते हैं, यूं तो दुनिया भर के समाज में, लेकिन जिस समाज में इंडियन सोसाइटी की हम बात करते हैं उसमें महिलाओं और पुरुषों को समान अधिकार नहीं दिया गया है। भेदभाव कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगा। ये आप व्यवहार स्वरूप में भी देख सकते हैं, अपने परिवार में देख सकते हैं, आप जिस मोहल्ले कॉलोनी में रहेंगे वहां भी देख सकते हैं। आप पाएंगे कि आपके साथ जो आपकी कोई फ्रेंड होगी और हो सकता है आपकी बहन हो, आप देखेंगे कि उनको कहीं ना कहीं कम तवज्जो दिया जा रहा होगा परिवार में भी, समाज में भी। तो कहीं ना कहीं ये जो शक्ति का असमान वितरण है, अधिकार का असमान वितरण है, यह भी समस्या खड़ा कर देता है और महिलाओं को कमतर करके हम आंकते चले जाते हैं। इसके अलावा देखेंगे राजनीति की दुनिया में महिलाओं की प्रतिनिधित्व कम है। अब राजनीति की दुनिया में महिलाओं की प्रतिनिधित्व कम है तो यह क्या करेगी, विधानसभा में या लोकसभा में, राज्यसभा में अपनी आवाज नहीं उठा पाएगी सही से, या अपने मुद्दे को यह सही से नहीं रख पाएंगे, इनसे जुड़े हुए सरोकार जो है नहीं वहां पर पहुंच पाएगा। हालांकि हाल ही में आप जानते हैं कि आरक्षण विधेयक लाया गया था महिलाओं से संबंधित, जिसमें महिलाओं की 33% भागीदारी सुनिश्चित की गई थी। इसको लेकर के एक हम डिटेल से मैंने लेक्चर इस पर लिया है, करंट अफेयर्स के प्लेलिस्ट में आप इसे देख लीजिएगा। तो इसके यह जो आरक्षण बिल लाया गया था, इसकी वजह यही था कि राजनीति में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाया जाए, ठीक है, ताकि महिलाएं बढ़ चढ़ के आगे आए, अपने जुड़े हुए मुद्दे को वह समाज के समक्ष रख सकें।
इसके अलावा हमारे समाज में महिलाएं आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर हैं और यदि पूरा मसला देखें ना तो ये आर्थिक आधार का ये अधिक हो जाता है। यदि महिलाएं आर्थिक आधार पर सबल हो जाती हैं, मजबूत हो जाती हैं, तो निश्चित तौर पर अन्य जो पहलू है वह अपने आप ही बेहतर हो जाता है। लेकिन हमारे समाज में आप देखेंगे कि बहुत कम संपत्ति जो है वह महिलाओं के नाम पर है। आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर वर्ग में महिलाएं आती है। पितृसत्तात्मक मानसिकता हमारे समाज की बनी हुई है। पितृसत्तात्मक मानसिकता कहने का तात्पर्य है कि समाज में बेटों का महत्व अधिक है, है ना। बेटों की चाहत लोगों को बनी रहती है कि बेटियां कम ही हो या ना ही हो, लेकिन बेटे जरूर हो। एक अमूमन समाजशास्त्री हैं एक, उनका कहना ये रहता है कि समाज में, भारतीय समाज का अध्ययन करते हुए उन्होंने कहा कि भारतीय समाज में अमूमन देखा गया है कि माँ बाप के जो इज्जत है, प्रतिष्ठा है, वह बेटियों के कंधे पर दिया जाता है और माँ बाप की संपत्ति जो है वह बेटों के कंधे पर दिया जाता है। तो जाहिर सी बात है, आप यहाँ से पितृसत्तात्मक समाज की मानसिकता क्या है आप उसे समझ सकते हैं। महिलाओं को उपभोग की वस्तु के तरह समझा गया है, एक ऑब्जेक्ट समझ लिया गया है, ठीक है। जब किसी चीज को मान लीजिए आपने यह पेन लिया, इसे वस्तु समझ लिया, तो आपकी मानसिकता क्या हो जाएगी कि मेरे पास यह पेन है, मैं इसका जैसे चाहूँ इस्तेमाल कर लूँ, है ना, मैं किसी कलर चेंज करके लिखूं, इसे यहाँ रख दूं, इसे फेंक दूं, किसी को गिफ्ट कर दूं, जैसे मेरी मर्जी हो मैं इसका इस्तेमाल करूं। वस्तु को लेकर के तो हमारे मन में कम से कम यही बात रहता है, हमारे पास जो भी वस्तु है। तो यदि हम महिलाओं को भी वस्तु समझ लेते हैं, ऑब्जेक्ट के रूप में समझा जाए, तो फिर निश्चित तौर पर आपके मन में यही बातें चली जाती है कि हमारी मर्जी है, हम जैसे रखना चाहे, हम जैसे इस्तेमाल करना चाहे। और यही मानसिकता जो है कहीं न कहीं अपराध में तब्दील हो जाता है, ठीक है। कई बार हम कहते हैं ना कि अब जैसे कि NCRB का रिपोर्ट ही लेंगे तो NCRB ने अपने रिपोर्ट में बहुत अच्छी बात कही है कि प्रेम का जो मामला है उसके तहत बहुत अधिक अपराध जो है महिलाओं के खिलाफ देखे गए हैं प्रेम के वजह से। तो कहीं ना कहीं ये हो जाता है कि प्रेम में पाने की इच्छा ये मेरी होनी चाहिए, अगर मेरी नहीं तो किसी की नहीं, एसिड लेकर के निकल जाएंगे। तो NCRB ने अपने रिपोर्ट में डिटेल से इन सब चीज़ों की चर्चा की है, इसलिए मैंने कहा कि आपको एक बार रिपोर्ट जो है वो पढ़ लेना चाहिए, आपकी समझ इन चीज़ों को लेकर के और बेहतर हो जाएगी। लैंगिक जागरूकता की भी ज़रूरत है, यानी कि कहीं ना कहीं जेंडर के आधार पर भेदभाव जो है वह समाप्त हो जाना चाहिए। हमारा संविधान जो है उसका जो आप फंडामेंटल राइट्स है वह भी यही कहता है कि लिंग के आधार पर नागरिकों से भेदभाव नहीं किया जाएगा, लेकिन व्यवहार तौर पर ऐसा देखने को नहीं मिलता है। आप जगह जगह देखते होंगे, विभिन्न निकायों में भी देखते होंगे कि महिलाओं की वेतन जो है वह लगातार कम होता हुआ दिखेगा। कई जगह बीसीसीआई वगैरह में हालांकि इसको सुधारा गया है और ये जो है स्वागत योग्य कदम है। बहुत कहते हैं कि बॉलीवुड को अगर लेंगे तो बॉलीवुड में कहा जाता है कि बहुत सबल महिलाएं हैं, अपनी आवाज़ वो सामने से रख पाती हैं, लेकिन वहाँ भी कई बार जो एक्ट्रेस हैं वो सामने आती है और बताती हैं कि पुरुष एक्टर के अपेक्षा जो है उनकी सैलरी जो है वह कम वहाँ पर मिलती है। तो लैंगिक जागरूकता का अभाव काफ़ी यहाँ हमारे समाज में देखा जा रहा है।
यहाँ पर समझिए कि अधिकांश ऐसे मामले होते हैं जिसमें महिलाओं के खिलाफ हिंसा की रिपोर्ट ही दर्ज नहीं होती है। मैंने एक चीज आपको पहले भी बताया था कि महिलाओं के खिलाफ जो है अपराध बढ़ रहा है और एफआईआर को लेकर के मैंने कहा था कि एफआईआर बढ़ रहा है। चार एफआईआर पर आर में NCRB का कहना है कि दिल्ली में बढ़ रहा है। तो मैंने आपको कहा था कि ये एक लिहाज से अच्छा भी है, ठीक है। अब यहां समझ लीजिए क्यों मैंने ऐसा कहा था। रिपोर्ट जो है वह दर्ज ही नहीं किया जा रहा था। महिलाएं जब पुलिस थाने जा रही हैं, विभिन्न रिपोर्ट यह कहता है कि महिलाओं की बातें जो है सुनी ही नहीं जाती है पुलिस स्टेशन में। तो अगर मान लीजिए समय के साथ यह देखा गया है कि एफआईआर रजिस्टर होने में यदि बढ़ोतरी हुई है तो इसका तात्पर्य यह है कि महिलाएं पुलिस स्टेशन जो जा रही है तो पुलिस संवेदनशील होकर के कम से कम मामले को दर्ज कर रही है। हालांकि यह कम हो जाए, और कम हो जाए मतलब इस तरह से नहीं कि दर्ज ही ना हो, कम हो जाए मतलब मामले ही कम हो, इस तरह की घटनाएं ही ना हो तो ज्यादा अच्छा हो जाएगा। महिलाओं की सुरक्षा के लिए बने कानून जो है उसको सही से लागू नहीं कराया गया है, या उसका कह सकते हैं कि धरातल पे नहीं उतारा गया है। कागज पे तो वो बहुत बेहतर है, लेकिन उस सिर्फ हवा हवाई बातें बन करके वह रह गई है। अब मामला यह उठता है कि फिर सुधार कैसे किए जाए, क्या प्रयास किए जाएं, क्योंकि देखिए तीन साल के आंकड़े हमने देखे हैं 2020, 2021 और NCRB की 2022 की भी रिपोर्ट, और ये यही कहता है कि लगातार तीनों वर्ष जो है महिलाओं के खिलाफ होने वाले जो अपराध हैं, चाहे वो हत्या का मामला हो, चाहे वो बलात्कार के मामले हो, चाहे वो अपहरण के मामले हो, चाहे वो दहेज प्रताड़ना को लेकर के बातें हो, हर केस में मामला जो है बढ़ता ही जा रहा है। तो फिर सुधार कैसे किए जाए? देखिए, सुधार करने के लिए सबसे पहली जो जरूरत है वह है कि समाज को अपनी मानसिकता में बदलाव करना पड़ेगा। और समाज को अपनी मानसिकता में बदलाव करने का तात्पर्य यहाँ यह है कि दो तीन आधार पर, एक तो जो अधिकार को लेकर के बातें की गई है, अधिकार बराबर के मिलने चाहिए, यानी कि अगर मान लीजिए आर्थिक रूप से ही है, संपत्ति में यदि शेयर दिया जाए पेरेंट्स के द्वारा तो अपने बेटे और बेटियों को बराबर ही दिया जाना चाहिए। अभी हाल ही में एक आप मामला देखे होंगे, अमिताभ बच्चन साहब का आया था, जो कि फिल्म एक्टर हैं। उन्होंने अपने बेटे और बेटी दोनों को बराबर जो है संपत्ति का अधिकार दिया है। तो यह अच्छा मामला है, इस तरह के केसेस जो हैं और भी देखे जाने चाहिए। उसके बाद जो है यहाँ पर आर्थिक रूप से भी बातें की जानी चाहिए कि आर्थिक रूप से महिलाओं का जो है आ, समान रूप से हम उनके साथ व्यवहार करें, ठीक है। लिंग के आधार पर भी बातें की जानी चाहिए कि लैंगिक भेदभाव ना हो, सिर्फ महिलाओं को इसलिए उनके साथ भेदभाव नहीं किया जाए कि उसका आधार लिंग हो जाए। तो इन सब चीज़ों पे हमें ध्यान देना होगा। जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि राजनीति में महिलाओं की भागीदारी कम है, तो राजनीति में महिलाओं की भागीदारी बढ़ानी होगी और इसके लिए ही महिला आरक्षण बिल जो है आया था, जिसमें तैंतीस आरक्षण की बात की गई थी। आर्थिक रूप से भी महिलाओं को सबल किया जाना चाहिए। आप जानते हैं विभिन्न समूहों के द्वारा सरकार जो है एमएसएमई सेक्टर के लिए बहुत ज़्यादा फंड दे रही है। महिलाओं को कई तरह के योजनाओं के माध्यम से सबल बनाया जा रहा है आर्थिक रूप से, ताकि वह रोजगार में शामिल हो सके, अपना कुछ कर सके और बेहतर जीवन कर सके। यहाँ पर आर्थिक रूप से अगर बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए कई राज्य सरकारों ने यह भी किया है कि शिक्षा में लड़कियां जब टेंथ पास करती है या ट्वेल्व या ग्रेजुएशन, तो उसको कुछ राशि दिया जाता है, प्रोत्साहन राशि, ताकि वह आगे की पढ़ाई कर सके। तो यह भी एक अच्छा तरीका है कि शिक्षा के माध्यम से आर्थिक रूप से उसे सबल बनाया जाए। और सबसे अधिक बात जो जरूरी है, जो समझने की जरूरत है, खास करके पुरुषों को समझना है, वह है कि महिलाएं उपभोग की वस्तु नहीं है। ऑब्जेक्ट के तौर पर उसे लेना हमें बंद करना चाहिए। यह नहीं सोचना है कि जो है हमारे हिसाब से इनकी दुनिया चलेगी, है ना। कई बार हम कहते हैं ना कि लड़कियां जो है समझ में ही नहीं आती, तो समझ में नहीं आती इसलिए कि हमने समझने की कोशिश नहीं की है, अपने चश्मे से ही देखने का कोशिश किया है। तो यदि हम सामने वाले के नज़रिए को समझने की कोशिश करेंगे तो आराम से हम चीज़ों को समझ जाएंगे। यानी कि वस्तु ऑब्जेक्ट जो बातें की जाती है वह नहीं समझना है। और इस तरह से यदि समाज के सोच में बदलाव आएगा तभी जाकर के यह कानून जो है वह प्रभावी हो पाएगा, नहीं तो कितने भी कानून बना लिए जाएं, यह संभव है कि कानून बहुत बेहतर हो, उसका क्रियान्वयन भी बहुत बेहतर हो जाए, लेकिन अपराध के घटनाएं नहीं रुकने वाले हैं। क्योंकि NCRB की रिपोर्ट ये कहती है, दिल्ली के एक बड़े पुलिस अफसर का बयान लिया गया उसमें, और यह कहा गया कि देखिए इसमें जो है ज्यादातर मामले में रिश्तेदार ही शामिल हैं, रिश्तेदार शामिल है। अब रिश्तेदार शामिल कहने का तात्पर्य कई मामलों में, चाहे वह यौन उत्पीड़न का मामला हो, वह यहाँ कहा गया कि हत्या का मामला हो, दहेज का मामला हो, इन सभी मामलों में यह देखा गया है कि कोई ना कोई क्लोज रिलेटिव जो है महिलाओं का शामिल होता है। इसलिए पुलिस के लिए फाइंड आउट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। पुलिस यह भी कह रही है कि सुधार के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि जैसे स्कूल में जाकर के, कॉलेजेस में जाके बच्चों को गुड टच या बैड टच, इन सब चीज़ों की ट्रेनिंग दी जाए। इसके अलावा पुलिस ने यह कहा है कि सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग कैंप हम लगा रहे हैं लड़कियों के लिए, ताकि वह खुद की सुरक्षा कर सके। इसके अलावा जो सबसे अहम चीजें हैं, जो अधिक से अधिक मामले दर्ज किए जाएं, एफआईआर दर्ज किए जाएं। यदि महिलाएं पुलिस थाने पहुंचती है अपने मामले को लेकर के, तो उनके मामले को संवेदनशीलता से पुलिस प्रशासन को लेना चाहिए और एफआईआर दर्ज करना चाहिए। लैंगिक जागरूकता बढ़ाना चाहिए समाज में। यह सोच बदलना होगा कि बेटे और बेटियों में फर्क है, ठीक है।
जो एक फिल्म आई थी उसमें कहा कहा जाता था ना कि मारी छोरियां छोरों से कम है क्या, तो जाहिर सी बात है यही सोच रखना होगा कि लड़कियां भी कोई भी काम कर सकती है। अभी आप देखे होंगे कि जो सेना है उसमें लगातार जो है महिलाओं की बहाली की जा रही है, वो ऑफिसर रैंक तक जा रही है, फाइटर जेट जो है उसका परिचालन कर रही है। तो जाहिर सी बात है किसी भी लिहाज से लड़कियों को आप कम नहीं आंक सकते हैं। महिलाओं के खिलाफ हिंसा के प्रत्येक मामलों की जो है एफआईआर, जैसा मैंने कहा, वो रिपोर्ट आपको करना होगा। इसके अलावा एक चीज यहां पर और करने की जरूरत है कि आपने मामला तो दर्ज कर लिया, लेकिन यहां पर यह मामला सुलझता नहीं है, लगातार पुलिस थाने की चक्कर लगाने पड़ते हैं। तो आप समय सीमा निर्धारित कीजिए, ठीक है, कि ये मामले कब तक आप इसका निपटारा कर देंगे। और इसके लिए जो कानून बने हैं महिलाओं की सुरक्षा के लिए, जो कानून बने हैं उसका क्रियान्वयन सही से कराना होगा प्रशासन को। यह नहीं होना चाहिए कि कानून जो है लोकसभा से या विधानसभाओं से पास हो गया और वह कागजों में सिमट करके रह जाए, उसका धरातल पर वह आए नहीं, तो इसे भी बदलना होगा। साथ ही पितृसत्तात्मक सोच जो है समाज का, उसे जब तक नहीं बदला जाएगा इस तरह के अपराध से पार नहीं पाया जा सकता है। अब यहां पर एक दो बातें और समझना है। महिलाओं के खिलाफ जो अपराध रोकने से संबंधित कुछ कानून बनाए गए हैं, उस कानून की हम चर्चा कर लेते हैं। यहां पर मैं बहुत शॉर्ट में बताऊंगा, क्योंकि ये जितने भी कानून हैं इन सब पर मैं कभी ना कभी जो है लेक्चर ले चुका हूं। तो पिछले आपको क्या करना है, करंट अफेयर्स का प्लेलिस्ट जो है उसमें जाकर के देख लेना है। यहां पर आपके लिए एक असाइनमेंट है कि जितने भी कानून हैं उस सबको आप तैयार कर लीजिए। यदि आप मेंस का आंसर राइटिंग लिखेंगे तो इतना भी लिख देंगे, चूंकि ढाई सौ डेढ़ सौ वर्ड में लिखना होता है तो वहां बहुत जगह आपके लिए नहीं रहेगा, बहुत शब्द नहीं रहेंगे, शब्द की सीमा रहेगी, तो इतना भी लिख देंगे तो काम चल जाएगा। लेकिन किसी पर्टिकुलर कानून की बहुत चर्चा करनी है, मान लीजिए एसए में इस तरह के टॉपिक आ गए, तब आपको थोड़े विस्तार से चर्चा करना पड़ेगा, तो थोड़ी सी जानकारी आपको होनी चाहिए। भारतीय दंड संहिता की धारा 376 क्या कहता है कि बलात्कार के लिए सजा का प्रावधान किया गया है। यदि महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न होता है तो उसके लिए सजा का प्रावधान इसके तहत किया गया है। उसके बाद धारा चार सौ अंठानवे ए के तहत कहा गया है कि विवाहित महिलाओं के खिलाफ घरेलू हिंसा यदि होता है, डोमेस्टिक वायलेंस होता है, तो उससे संबंधित मामले दर्ज किए जाएंगे। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की बात की गई है। यहाँ पर अनैतिक कामों के लिए स्त्री, पुरुष या बच्चों की खरीद बिक्री जो है उससे अवैध माना गया है और इसके तहत सजा का प्रावधान भी किया गया है। यदि दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 देखेंगे, जैसे कि मैंने मामला की चर्चा किया था अभी NCRB रिपोर्ट 2022 की, तो मैंने आपको बताया था कि NCRB का कहना है कि दहेज से संबंधित मामले लगातार बढ़ रहे हैं और उसमें भी यह देखा जा रहा है कि पति या उनके रिश्तेदारों के द्वारा महिलाओं को प्रताड़ित किया जा रहा है। तो दहेज जो है एक बड़ा मसला बना हुआ है। और ये दो कानून जो देखिए, दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 इसमें दहेज लेने या देने दोनों को गैरकानूनी माना गया है। इसके अलावा दहेज निषेध अधिनियम 1986 भी इसके तहत दंड का प्रावधान भी किया गया है। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 में पास कराया गया था और इसको लेकर के बातें की गई थी कि घरेलू हिंसा, यदि घर के अंदर ही महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं तब फिर महिलाएं कहां जाएंगी, तो इसके लिए घरेलू हिंसा की रोकथाम के लिए यह अधिनियम लाया गया था। यौन उत्पीड़न से महिलाओं का संरक्षण यानी कि पोष अधिनियम जो है 2013 में, और एक बहुत फेमस जो कानून है, आप कई बार इसे पढ़ भी चुके होंगे, पॉक्सो अधिनियम। तो पॉक्सो अधिनियम क्या है कि नाबालिगों के लिए है, इसमें बच्चे और बच्चियों दोनों को ही शामिल किया गया है। इसके तहत जो है जमानत भी नहीं मिलता है, तो काफी सख्त कानून ये है। अब इन सब कानूनों को क्या करना है, थोड़ा थोड़ा सा आपको तैयार कर लेना है ताकि इससे संबंधित कभी कोई प्रश्न आए तो आपसे छूट ना जाए। अब इस पर एक संभावित प्रश्न है और प्रश्न जो है वह प्रीलिम्स के स्तर का है। प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कानून पत्नी के खिलाफ, यहां कीवर्ड पकड़िए, पत्नी के खिलाफ क्रूरता और दहेज के मुद्दों से संबंधित है। तो अब यहां पर यह मामला जो हो जाएगा, आपके दिमाग में आना चाहिए कि एक दहेज को लेकर के कानून जो होगा या घरेलू हिंसा को लेकर के होगा, उससे जाकर के कहीं ना कहीं विकल्प समझ में आपको आना चाहिए। ये चार विकल्प दिए गए हैं। भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अंठानवे, दंड संहिता प्रक्रिया की धारा चार सौ अंठानवे, भारतीय संविधान की धारा चार सौ अंठानवे, भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ नब्बे। इस चार में से कोई एक ही विकल्प सही होगा। जो भी विकल्प आपको सही लगे उसका चयन करके कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए। महिलाओं के खिलाफ जो हिंसा बढ़ रही है और खास करके दिल्ली जैसे शहरों में जहां पर कहा जाता है कि सबसे अधिक पढ़े लिखे लोग रहते हैं और दिल्ली दिलवालों की कही जाती है, तो दिलवालों के दिल में इतना खोट क्यों है महिलाओं के लिए? आप इस पर क्या सोचते हैं, अपने राय जो है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। आज के मुद्दे में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। Thank you.